Hey everyone, welcome back to my YouTube channel Yoneek Classes. तो आज हम देखेंगे क्लास ट्वेल्थ जो है आपकी उसका Home Science का चैप्टर नंबर फोर देखने वाले हैं हम, खाद्य प्रसंस्करण और प्रौद्योगिकी। तो अगर आपने chapter number one two three नहीं देखे हैं Home Science के तो फटाफट से जाके आप देख सकते हैं, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, वहाँ से जाके आप उन्हें भी देख लीजिएगा। तो आज स्टार्ट करते हैं हम अपना फोर्थ चैप्टर खाद्य प्रसंस्करण और प्रौद्योगिकी। तो सबसे पहले अगर हम प्रसंस्करण की बात करें तो प्रसंस्करण होता क्या है? प्रसंस्करण यानी कि प्रोसेसिंग और खाद्य यानी कि फूड। तो Food processing and technology आपका चैप्टर का नाम है इंग्लिश में, और हिंदी में आपके चैप्टर का नाम है खाद्य प्रसंस्करण और प्रौद्योगिकी। तो प्रसंस्करण का अर्थ है कि जो हम खाना बना रहे हैं और उसकी खाना बनाने की विधि, उसको किस तरीके से हमने बनाया है, उसके बाद किस तरीके से हम उसे संरक्षित कर सकते हैं, उसका भंडारण किस तरीके से कर सकते हैं, यानी कि उसे स्टोर करके किस तरीके से रख सकते हैं, ये जो सारा का सारा जो प्रोसेस है वो आपका Food प्रोसेसिंग यानी कि खाद्य प्रसंस्करण के अंदर आ जाता है, ठीक है। और technology क्या है? technology यानी कि प्रौद्योगिकी। प्रौद्योगिकी क्या होगी? जिस तकनीक से हम आपके जो खाद्य पदार्थ हैं उनको संरक्षित कर रहे हैं, उनको बना रहे हैं और उनका भंडारण कर रहे हैं, जिन तकनीकों का हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो आपकी प्रौद्योगिकी हो जाएंगी। अब एक एग्जाम्पल लेती हूँ, जैसे कि हमने आटे से बनाया पापड़। अब आटे से बनाया पापड़, अगर आप उस आटे से पापड़ को बनाते हैं अपने हाथों से तो आपका technology के अंदर वो नहीं आएगा, लेकिन अगर आपने उसी आटे की मदद से पापड़ बनाए हैं मशीन के द्वारा तो वो आपका technology के अंदर आ जाएगा। इसका मतलब क्या है कि जो भी खाना हम बना रहे हैं, जिसको हम स्टोर करके रखते हैं, संरक्षित करते हैं और उसमें मशीनों का प्रयोग हुआ है तो उसे हम प्रौद्योगिकी के साथ बोल देंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं आपका चैप्टर आज का। सबसे पहला इसका टॉपिक है खाद्य विज्ञान। तो खाद्य विज्ञान क्या होता है? यह एक विशिष्ट क्षेत्र है जिसमें आधारभूत विज्ञान विषयों जैसे कि रसायन, भौतिक, पाक कलाओं, कृषि विज्ञान और सूक्ष्म जीव विज्ञान के अनुप्रयोग शामिल हैं। अब जो खाद्य विज्ञान है आपका, यानी कि जो आपकी Food साइंस है, वो क्या होता है? वो एक ऐसा विज्ञान है, एक ऐसा विशिष्ट क्षेत्र है जिसमें कि आपको बहुत सारे विषयों के बारे में बताया जाता है। जैसे कि आपका भौतिक हो गया, ठीक है, भौतिकी यानी कि भौतिक तरीके से हम किस तरीके से अपने जो खाना है उसमें किस तरीके से इन सभी तकनीकों का इस्तेमाल कर सकते हैं। पाक कलाओं यानी कि कुकिंग, ठीक है, कृषि विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, इन सभी को इसमें बताया गया, यानी कि इसमें इन सभी की क्या है, पढ़ाई है, ठीक है। खाद्य विज्ञानों को खाद्य पदार्थों का संगठन, फसल काटने से लेकर विभिन्न प्रक्रमों और भंडारण की विभिन्न स्थितियों में होने वाले परिवर्तनों, उन्हें उनके नष्ट होने के कारण और खाद्य संसाधन से जुड़े सिद्धांत जो है हम इस खाद्य विज्ञान के अंदर पढ़ते हैं, ठीक है। Food साइंस के अंदर हम वो सारी चीज़ें क्या हैं वो पढ़ते हैं। उसके बाद आपका जो खाद्य संसाधन है, नेक्स्ट टॉपिक वो है आपका एक यह एक ऐसी विधि और तकनीकों का समूह है जो कच्ची सामग्रियों को तैयार या आधे तैयार उत्पादों में बदलता है। यानी कि खाद्य संसाधन क्या है, एक ऐसी विधि बोलें या फिर एक ऐसी तकनीक है जो कि कच्ची सामग्रियों को, कच्ची सामग्रियों को क्या करता है, तैयार माल में या फिर आधे तैयार माल में क्या करता है, परिवर्तित करता है, बदलता है। ठीक है, अब जैसे कि गेहूं से बना आटा, तो गेहूं से बना आटा क्या है, गेहूं यहाँ पे आपकी कच्ची सामग्री है, रॉ मटेरियल है, और उससे हमने बनाया आटा, तो वो आपका आधा तैयार माल हो गया। लेकिन जब हम आटे से बना देंगे आपके बिस्किट्स, तो वो आपका तैयार माल क्या है, वो हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद है खाद्य प्रौद्योगिकी। तो खाद्य प्रौद्योगिकी तो आप समझ ही चुके हैं क्या होता है। ऐसी प्रौद्योगिकी, ऐसी टेक्नोलॉजीज़, ऐसी तकनीकें जो हम इस पूरे प्रोसेस में, इस पूरे खाद्य प्रसंस्करण में इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि मशीनों का यूज़ करते हैं हम, आप सभी ने देखा हुआ होगा कि जितने भी बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज़ होती हैं उसमें चॉकलेट, टॉफ़ी, बिस्किट्स, मैगी और बहुत सारी अलग-अलग तरह की न्यू जो नूडल्स हैं वो बनती हैं। उन सभी में जो इस्तेमाल होती हैं मशीनें, वो आपकी खाद्य प्रौद्योगिकी के अंदर आ जाती हैं। तो इसकी डेफिनेशन क्या लिखेंगे, प्रौद्योगिकी एक ऐसा विज्ञान है जिसमें वैज्ञानिक अनुप्रयोग के साथ-साथ सामाजिक आर्थिक ज्ञान और उत्पादन के कानूनी नियमों का व्यवहारिक और उपयोग किया जाता है। ठीक है, अब खाद्य प्रौद्योगिकी समझ चुके हैं किस तरीके से हमें अपने खाने को संरक्षित करना है, उसका भंडारण किस तरीके से करना है, सारी चीज़ें। जैसे कि हमें फसल ही काटनी है, फसल काटने से लगा लीजिए, अगर हमें एक बड़े पैमाने पर फसल काटनी है तो उसके लिए हम मशीनों का उपयोग करेंगे, जो कि आपका खाद्य प्रौद्योगिकी के अंदर आ जाएगा। उसके बाद है खाद्य उत्पादन। तो खाद्य उत्पादन जो है आपका वो क्या है, इसमें खाद्य उत्पादों को बढ़ती जनसंख्या की विविध मांगों को पूरा करने के लिए खाद्य प्रौद्योगिकी के सिद्धांत का उपयोग करते हुए बड़े पैमाने पर तैयार किया जाता है। अब खाद्य उत्पादन क्या चीज़ होती है, खाद्य उत्पादन वो होता है जैसे कि आप सभी के सामने एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है भारत यानी कि इंडिया, जिसमें हम रह रहे हैं, जो कि आजकल देश जो पूरा विश्व है उसमें जनसंख्या के मामले में नंबर वन हो चुका है। ठीक है, तो अब बहुत सारी जनसंख्या है, बहुत सारे लोग हैं, तो उनके लिए खाने की चीज़ें भी बहुत सारी होनी चाहिए। ठीक है, ऐसा होना बहुत ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं होगा तो क्या होगा, भुखमरी आ जाएगी, गरीबी फैल जाएगी। ठीक है, और सस्ते दामों पर होनी चाहिए। तो उसके लिए क्या किया गया है, कुछ ऐसी तकनीकें निकाली गई हैं खाद्य प्रौद्योगिकी सिद्धांतों को से लेकर कि जिससे कि जो खाने पीने का सामान है वो बढ़ती जनसंख्या के लिए एक बड़े पैमाने पर तैयार हो सके। क्या हो, जितनी हमारी जनसंख्या है देश की, कम से कम उसका आधा हिस्सा तो उस खाद्य जो भी हम बना रहे हैं, खाद्य उत्पादन हम जो भी कर रहे हैं, उसका लाभ उठा सके। ठीक है, तो खाद्य उत्पादन का क्या है आप सभी समझ चुके हैं। उसके बाद फिर आपका नेक्स्ट आ जाता है खाद्य संसाधन विनिर्माण की एक शाखा है जिसमें वैज्ञानिक ज्ञान और प्रौद्योगिकी का उपयोग करके कच्चे माल को मध्यवर्ती स्तर पर तैयार खाद्य पदार्थों तथा तुरंत खाने के लिए तैयार उत्पादों में बदला जाता है। अब खाद्य संसाधन विनिर्माण क्या है? विनिर्माण का अर्थ होता है कि कोई चीज़ दोबारा से बनाई गई है, यानी कि वो पहले बनी हुई थी लेकिन उसमें कुछ बदलाव किए गए और अभी उसे दोबारा जो है तैयार कर दिया गया है। तो इसमें क्या होता है, इसमें भी कुछ ऐसी टेक्नोलॉजीज़, साइंस की हेल्प लेके, ठीक है, इन सभी की हेल्प लेके जो कच्चा माल आपका होता है उसको किस में बदल दिया जाता है, उसको तैयार उत्पाद में बदल दिया जाता है, जिससे कि हम डायरेक्टली उसे खा सकें। जैसे कि आप बिस्किट लेते हैं, पैकेट खोला खा लेते हैं, उसमें कुछ भी हमें पकाना नहीं होता या फिर उसे थोड़ी देर तक बॉईल नहीं करना होता, ऐसा कुछ भी नहीं करना होता, सीधे हम उसे खोल के खा लेते हैं। चॉकलेट्स हो गई आपकी, इतने सारे चिप्स होते हैं वो भी हम खा लेते हैं, ठीक है। अब उसी के अगर हम अपोजिट में देखें तो आपकी आजकल जो सफोजल मटर आ रही हैं उसे हमें पकाना होता है खाने के लिए, ठीक है। ऐसे ही अगर आपके जो नूडल्स आ रहे हैं आजकल, कप नूडल्स जो होते हैं उसमें हमें गर्म पानी डालना होता है, दो तीन मिनट तक छोड़ना होता है और फिर वो रेडी हो जाते हैं। तो वो किस वजह से हो रहे हैं? खाद्य प्रौद्योगिकी की वजह से ये सारी चीज़ें आज जो है संभव हो पा रही है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका टॉपिक, प्रारंभ में खाद्य पदार्थों का संसाधन, उनकी सुपाच्य स्वाद सुधारने और खाद्य तेज़ जो है ताज़े और प्राकृतिक खाद्य पदार्थों की निरंतर आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए किया जाता था, जैसे कि अचार, मुरब्बा, पापड़। अब जो आपके खाद्य पदार्थ हैं उनको किस तरीके से स्टोर किया जाता था, यानी कि उनका स्वाद भी सही रहे और हमारे जो पाचन सिस्टम है, हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, यानी कि जो हमारे आ, हमारे अंदर जो पचाने की क्षमता है वो सही रहे, यानी कि अगर हम उस खाने को खा रहे हैं तो हम बीमार ना हो, इसका बेसिक मतलब ये है, ठीक है। ताज़ा लगे वो खाने में और वो प्रकृति से मिला हुआ हो। जैसे कि आपके अचार वगैरह होते हैं आजकल वो डिब्बा बंद आती हैं, ठीक है, जो कि ख़राब नहीं होते। डिब्बा खोलने के बाद ऐसा हो सकता है कि वो आपके थोड़े टाइम बाद ख़राब हो जाए, क्योंकि उनकी भी एक अपनी शेल्फ लाइफ जो है वो होती है। अब शेल्फ लाइफ आपका एक नया शब्द निकल कर आया है, तो इसका अर्थ जानना आपको बहुत ज़रूरी है। शेल्फ लाइफ का अर्थ होता क्या है अभी बताती हूँ। जैसे कि आप सभी ने देखा होगा, हम कुछ भी खरीदते हैं खाने पीने की चीज़ें, लगा लीजिए दूध लगा लीजिए, दही लगा लीजिए पैकेट वाली और बोतल वाली, कोई भी आपकी जो भी सॉफ्ट ड्रिंक्स होती हैं, लाइक हम कुछ भी लगा सकते हैं, जैसे कि आपकी कोल्ड ड्रिंक्स जितनी भी होती हैं, आपकी जो कोल्ड कॉफ़ी होती है आजकल वो भी डिब्बा बंद आती है, ठीक है। जितनी भी आपकी बीयर होती हैं, शैम्पेन होती हैं, विस्की होती है, अलग अलग कंपनी की, वो सभी आपकी बॉटल में आती हैं पैक्ड।
तो जो उनके ऊपर एक एक्सपायरी डेट दी होती है कि एक्सपायरी डेट का अर्थ क्या होता है? एक्सपायरी डेट का अर्थ है कि ये जो आप खाद्य पदार्थ लाए हैं ये इस जो तारीख है इसके बाद ख़राब हो जाएगा, यानी कि वो चलने वाला अब नहीं है। ठीक है, तो शेल्फ लाइफ आपकी क्या होती है, एक खाद्य पदार्थ कितने समय तक चलता है, यानी कि उसका जीवन कितने समय का है, उसको हम उसके शेल्फ लाइफ बोल देते हैं। ठीक, जैसे कि अगर हम कोई बिस्किट का पैकेट खरीद रहे हैं और उसके ऊपर आपने देखा होगा कि उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट लिखी हुई होती है और साथ ही साथ उसकी एक्सपायरी डेट भी लिखी हुई होती है। ठीक है, तो मैन्युफैक्चरिंग डेट मान लीजिए, आ, कुछ भी मान लीजिए, मान लीजिए वो बना है 6 जून को 2021 में और वो ख़राब हो जाएगा 7 जुलाई को 2022 में। तो ये जो 6 जून 2021 से सात जून, 7 जुलाई 2022 का जो सफ़र है, ये उस खाद्य पदार्थ की क्या है, शेल्फ लाइफ है। ठीक है, यानी कि वो कितने समय तक चला है। क्लियर, शेल्फ लाइफ क्लियर हो गया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है खाद्य प्रौद्योगिकी की मांग एवं आवश्यकता के कारण। अब जो खाद्य प्रौद्योगिकी है उसकी ज़रूरत क्यों है, हमें क्यों ज़रूरत है, इसके बहुत आसान से टॉपिक जो आपके पॉइंट्स हैं वो निकल कर आती हैं। लंबी जीवन शैली के लिए, यानी कि लंबी शेल्फ लाइफ हो एक खाद्य पदार्थ की, एक तरीके से हम बोल सकते हैं, यानी कि जो चीज़ आपकी 2 दिन में ख़राब होनी हो वो आपके 6 महीने तक चले तो कितना अच्छा रहेगा। इससे हम अगर कहीं दूर का सफ़र कर रहे हैं उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है, तो दूर दराज ले जाने के लिए वो बहुत अच्छा है। साथ ही साथ हम उसे स्टोर करके रख सकते हैं। ठीक है, लंबे समय तक चलेगा। जैसे कि आवागमन में वृद्धि होती है, जीवन शैली में परिवर्तन होता है, तो ये सारी चीज़ें आपकी खाद्य प्रौद्योगिकी के अंदर आ जाती हैं उसकी आवश्यकता के रूप में। ठीक, वैश्वीकरण, वैश्वीकरण एक नया शब्द निकल कर आया है। वैश्वीकरण का अर्थ क्या होता है? वैश्वीकरण का अर्थ होता है कि जो हमारा पूरा विश्व है, पूरा वर्ल्ड है, जिसमें कि बहुत सारे देश हैं, जैसे कि अमेरिका हो गया, एशियन कंट्रीज़ हो गई कितनी सारी, और आपकी साउथ अफ्रीका की साइड देख लीजिए, यूरोप की कंट्रीज़ देख लीजिए, बहुत सारी अलग-अलग देश हैं। ठीक है, तो इन सब के बीच में जो ये खाने पीने का आदान प्रदान होता है, आयात निर्यात करते हैं, वो वैश्वीकरण के अंदर आता है। साथ ही साथ वैश्वीकरण के अंदर आपके कल्चर्स भी आते हैं, यानी कि हम दूसरे जो देश हैं उसकी संस्कृति को अपना रहे हैं, वो भी आपका वैश्वीकरण के अंदर आता है। जैसे कि आजकल भारत में वेस्टर्न जो ट्रेंड है वो बहुत चला हुआ है। हम दूसरे देशों के जो धर्म है, जो उनके रिचुअल्स हैं, जो उनकी संस्कृति है, उसको अपनाते हुए जा रहे हैं। ऐसा ही कुछ दूसरे देशों में भी हो रहा होगा आज के टाइम पर। ठीक है, हम पूरा नहीं कह सकते लेकिन थोड़ा बहुत तो हो रहा होगा। तो ये आपका वैश्वीकरण होता है कि विश्व में जितने भी देश हैं उनमें जो खाने पीने का सामान से लेकर पहनने ओढ़ने की जो वस्तुएं हैं उन सभी का आदान प्रदान यानी कि आयात निर्यात जो है वो होता है। तो वो हो गया वैश्वीकरण। अब अगर किसी खाने के सामान की जो शेल्फ लाइफ है वो लंबे समय तक की है, तो वैश्वीकरण करने में भी बहुत आसानी रहेगी। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल दें तो भारत जो है उसमें गेहूं बहुत उगता है, गेहूं की फसल बहुत ज़्यादा होती है भारत में। ऐसे ही बहुत सारे देश हैं जिसमें कि गेहूं की फसल बहुत कम होती है, जैसे कि अमेरिका लगा लो, ऑस्ट्रेलिया लगा लो, बहुत सारे देश हैं ऐसे जहाँ पे गेहूं की जो खेती है वो कम होती है। तो वहाँ तक गेहूँ ले जाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसे बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ के यानी कि बहुत सारे फूड प्रोसेसिंग से गुजरना होगा। आप सोचेंगे कि खाली गेहूं पहुंचाने के लिए, अब गेहूं को किस तरीके से संरक्षित किया गया है ताकि उसमें कीड़े ना लगें या फिर जो भी छोटे मोटे बैक्टीरियाज होते हैं वो उसे खाएं ना, ख़राब ना करें। तो ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, अगर हमारे पास खाद्य प्रौद्योगिकी है यानी कि हमारे पास फूड technology है तभी हम ये सब कर पाएंगे। और इससे क्या होगा, इससे हम दूसरे देशों में अपना जो खाद्य उत्पादन जितना भी हमने किया है वो बेच सकते हैं, जिससे कि हमें भारी मात्रा में लाभ जो है वो प्राप्त होगा। ठीक, बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। उसके बाद आपका एक मेन जो टॉपिक है वो निकल के आता है कि खाद्य संसाधन और प्रौद्योगिकी का विकास किस तरीके से हुआ है। आपका जो क्वेश्चंस हैं वो भी इसमें एक दो नंबर के आते हैं मोस्टली, कि जो निकोलस एपर्ट है उन्होंने किस तरीके से जो डिब्बा बंद पैकेजिंग है वो स्टार्ट किया, फिर कौन से सन में स्टार्ट की, इस तरीके से। तो फटाफट से पढ़ लेते हैं। वर्ष 1810 में निकोलस एपर्ट ने खाद्य पदार्थों को डिब्बा बंद करने की प्रक्रिया को विकसित किया। यानी कि जो डिब्बा बंद प्रक्रिया, डिब्बा बंद यानी कि जितने भी हमारे डिब्बा बंद सामान आते हैं, जिसके अचार हमारा डिब्बा बंद आता है, तेल हमारे डिब्बा बंद आते हैं, घी आता है आपका, बहुत सारी चीज़ें हैं। जैसे कि आपकी ये जो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह होती हैं, ये सभी एक तरीके से डिब्बा बंद है, ठीक है। तो ये जो है ये विधि का आरंभ किसने किया, ये किया निकोलस एपर्ट ने, और कौन से सन में किया, सन 1810 में। तो ये आपको पूरी चीज़ याद रखनी है। उसके बाद वर्ष 1864 में लुई पाश्चर ने अंगूरी शराब को ख़राब होने से बचाने का शोध किया। जो लुई पाश्चर है उन्होंने 1864 में क्या किया, अंगूरी शराब यानी कि एक तरीके की शराब होती है, ठीक है, वो ख़राब ना हो यानी कि वो लंबे समय तक चले, उसके ऊपर क्या किया, सर्च किया। शोध का अर्थ होता है रिसर्च करना, ठीक है। इसके अतिरिक्त बहुत सारे जो जैसे अल्कोहल हो गया, सिरका हो गया, बियर हो गई, ये सभी किस तरीके से लंबे समय तक चलाए जा सके इसके ऊपर रिसर्च की, और एंड में क्या हुआ, उनको नतीजा जो है वो मिल गया। साथ ही साथ दूध के खट्टे होने पर शोध किया। दूध के खट्टे होने का अर्थ क्या है, देखो पहले के टाइम पे हमें, मतलब बहुत पहले की बात कर रहे हैं यहाँ पे, देखो यहाँ पे सन कितना दिया हुआ है 1864। उस टाइम पे किसी को नहीं पता था कि दूध से पनीर भी बनता है, किसी को नहीं पता था, ठीक है। तो जो लुई पाश्चर है उन्होंने एक तरीका निकाला कि हाँ अगर खट्टा दूध है तो उसे भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें अगर हम विनेगर डाल दें या फिर उसमें अगर हम नींबू का रस डाल दें तो क्या होगा, जो पानी है खट्टा वो एक तरफ हो जाएगा और जो पनीर निकल के आया वो एक तरफ हो जाएगा और वो काफ़ी खाने में काफ़ी टेस्टी होता है, खाने लायक होता है। इससे कि जब इससे क्या होगा, जो हमारा खाद्य जो उत्पाद है, जो हमारा दूध है, जो हमारा खाद्य पदार्थ है वो ख़राब नहीं होगा और उसके जो पैसे हैं वो भी वेस्ट नहीं होंगे। ठीक है, तो यहाँ से क्लियर है, उन्होंने रोग उत्पन्न करने वाले जीवों को नष्ट करने के लिए पाश्चुरीकरण प्रक्रिया में विकसित किया। जो पाश्चुरीकरण प्रक्रिया होती है क्या होती है, पहले कोई चीज़ बहुत गर्म कर दी, यानी कि जो आपके जितने भी दूध वाले जो पैकेट्स वाले दूध आते हैं बाहर से, जितने भी बहुत सारे ब्रांड के दूध हैं, ठीक है, पैकेट में आते हैं, वो आपके वो किस तरीके से आते हैं, वो आपके आते हैं पाश्चुरीकरण की विधि को अपनाने से। यानी कि जब वो दूध बनाया जाता है तो उसे ख़राब होने से बचाने के लिए क्या किया जाता है, पाश्चुरीकरण विधि का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये विधि क्या होती है, इसमें क्या होता है, एक जो हम खाद्य पदार्थ इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि दूध इस्तेमाल कर रहे हैं, तो उसको हमने पहले बहुत ज़्यादा गर्म कर देना है, यानी कि बहुत उबाल देना है, और फिर एकदम से उसे बहुत ठंडे जो टेम्परेचर है उसमें डाल देना है, यानी कि बहुत ज़्यादा जो ठंडा टेम्परेचर होता है उसमें डाल देना है, जिससे कि ठंडा गर्म आपस में मिलने से क्या होगा, जो बैक्टीरियाज उसके अंदर हैं वो क्या होंगे, वो ख़त्म हो जाएंगे और जो आपका दूध है वो एक दो दिन तक आराम से चलेगा। दूध की जो शेल्फ लाइफ होती है कितनी कम होती है, एक दो दिन में जो दूध है वो ख़राब हो जाता है। एक दो दिन आपके फ्रिज की बात कर रही हूँ, अगर आप रेफ्रिजरेटर में दूध को रखते हैं तो एक दो दिन में वो ख़राब होगा। लेकिन अगर आप उसे बाहर निकाल के रख देते हैं, मान लीजिए पैकेट वाला दूध है और ऐसे ही बाहर छोड़ दिया उसे, पैकेट भी नहीं खोला और ऐसे ही छोड़ दिया उसे बाहर दो तीन घंटे के लिए गर्मियों में, तो वो तभी तुरंत क्या होगा, ख़राब हो जाएगा। सर्दियों की बात करें तो आधा दिन चलेगा और फिर ख़राब हो जाएगा। इसलिए दूध को हम हमेशा रेफ्रिजरेटर में रखते हैं। तो ये भी आपकी बहुत सारी तकनीकें होती हैं। ठीक, इसके बाद नेक्स्ट है आपका भोजन के बिगड़ने या नष्ट होने के कारक। तो भोजन जो है वो किस तरीके से नष्ट होता है, किस तरीके से बिगड़ता है, इसके कुछ कारक है। सबसे पहला आपका भौतिक, फिर रासायनिक और जैविक रूप में। भौतिक, रासायनिक और जैविक रूप में किस तरीके से ख़राब होते हैं। भौतिक आपका हो जाता है जैसे कि मान लीजिए हम खाना पका रहे हैं या फिर कुछ भी खाद्य पदार्थ हम बना रहे हैं, जैसे कि ब्रेड लगा लीजिए, बिस्किट लगा लीजिए, कुकीज़ लगा लीजिए, कुछ भी, ठीक है। उसे बनाते वक्त अगर उसमें एक बाल चला जाए, ठीक है, बाल चला जाए जो महिला बना रही है या फिर जो पुरुष बना रहा है उस खाद्य पदार्थ को, उसमें बाल चला जाए या फिर उसकी शर्ट का बटन चला जाए टूट के, या फिर कुछ भी मतलब जो बाहर की कुछ ऐसी चीज़ें हैं जैसे कि छोटा सा धागा चला जाए सूट का, दुपट्टे का, तो ये आपका भौतिक कारण हो जाएगा खाद्य पदार्थ को ख़राब करने का। ऐसे ही रासायनिक जो कारक है उसकी बात करें तो रासायनिक यानी कि केमिकल्स, केमिकल्स के थ्रू भी क्या होता है, जो खाद्य पदार्थ है वो ख़राब हो जाते हैं। अगर हमारा जो खाना है हम उसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में केमिकल्स का, रसायनों का प्रयोग करेंगे तो वो खाना क्या होगा, वो ख़राब हो जाएगा। इसीलिए कुछ लिमिट होती है केमिकल्स डालने की। अब उसके बाद है जैविक रूप में। जैविक रूप आपका बहुत ही साधारण है। जैविक यानी कि जिसमें जीवन है। जीवन किस में होता है? छोटे छोटे बैक्टीरियाज में, यानी कि सूक्ष्म जीवों में। सूक्ष्म जीव कौन होती हैं? छोटे छोटे जो जीवाणु होते हैं, बैक्टीरियाज होते हैं, ठीक है, जो कि हमें अपनी आंखों से दिखते नहीं हैं लेकिन वो माइक्रोस्कोप से दिखते हैं, ठीक। तो ये सभी आपके क्या हो जाते हैं, ये सभी आपके हो जाते हैं भोजन को नष्ट करने के कारक। उसके बाद अभी हमने एग्जाम्पल लिया था भौतिक रासायनिक का। अब जैविक का क्या होता है, आपका यीस्ट हो जाता है, फफूंदी हो जाती है, ठीक है। ये सभी जो चीज़ें हैं ये क्या हो जाती है, ये आपकी जैविक रूप में आ जाती है। ऐसे ही भौतिक में आपका रंग वगैरह ख़राब हो जाना, जो पदार्थ है उसका रंग बिगड़ जाए दिखने में, बनावट उसकी नष्ट हो जाए, उसमें से गंदी सी स्मेल आने लग जाए, इस तरीके की। और भोजन को नष्ट होने के कारक में आपके कीटों का आक्रमण, संसाधन और भंडारण के लिए अनुपयुक्त ताप, यानी कि जो टेम्परेचर है अलग, अगर वो भी उस खाद्य पदार्थ के जो टेम्परेचर है उसके अकॉर्डिंगली नहीं है तो क्या होगा, तो भी आपका खाना जो है वो ख़राब हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट है आपका बहुत इम्पोर्टेंट खाद्य संसाधन और संरक्षण की पुरानी विधियाँ। तो खाद्य संसाधन और संरक्षण यानी कि हम अपने खाने को किस तरीके से बहुत लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं, संरक्षित भंडारण करके रख सकते हैं। तो किस किस तरीके से करते हैं हम ये विधियाँ हम अपने घर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि धूप में सुखाना। आप सभी पापड़ को बेल कर धूप में सुखाते हैं, आप नहीं सुखाते तो आपने अपने बड़ों को देखा होगा, ठीक है, वो क्यों सुखाते, ताकि वो पापड़ जो है वो ख़राब ना हो, ठीक। नियंत्रण करना उन पे, ठीक है। उसके बाद नमक लगाना, जैसे कि आप अचार बनाते हैं उसमें हम नमक डालते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि सेकना हो गया, भूनना हो गया और चूल्हे में पकाना हो गया, मसालों को अच्छे तरीके से लगाना, ये सभी चीज़ें आपकी इसके अंदर आ जाएंगी। लेकिन जहाँ इनके कुछ लाभ हैं वहाँ इनकी कुछ हानियाँ भी हैं। लाभ में क्या आता है, लाभ जैसे कि ये घर के तौर पर हम देखें तो ये बिना पैसे यानी कि ज़्यादा पैसे खर्च किए बिना ही क्या हो जाएंगे, अच्छे से संरक्षित हो जाएंगे, जिसमें कि कम पैसा लगेगा, ठीक है। और अगर इसकी हानि देखें तो हानि क्या है, अब आपने धूप में पापड़ सुखाया तो छोटे मोटे जो बैक्टीरियाज हैं, कीड़े मकोड़े हैं, वो उन्हें आके खा सकते हैं, दूषित कर सकते हैं। बड़े बड़े जैसे कि बंदर हो गया वो उसे लेके जा सकता है। तो ये आपके इसके क्या हो जाएंगे, हानियाँ हो जाएंगी। उसके बाद फिर है आपका खाद्य पदार्थों के वर्ग। अब खाद्य पदार्थों के वर्ग क्या है, विकार्य खाद्य पदार्थ, अर्धविकार्य खाद्य पदार्थ और अविकार्य खाद्य पदार्थ। विकार्य खाद्य पदार्थ क्या होते हैं, वे खाद्य पदार्थ जो एक दो दिन में ख़राब हो जाते हैं, जैसे कि आपका दूध, दही, मछली और मांस। जो मीट होता है आपका, वो क्या होता है, वो बहुत कम समय तक चल पाता है, यानी कि सबसे ज़्यादा जल्दी वही ख़राब होता है आपका, इसीलिए उसे बहुत कूल टेम्परेचर पे रखा जाता है, यानी कि बहुत ठंडे जो टेम्परेचर है, बहुत ठंडा जो तापमान है उसमें रखा जाता है। तो विकार्य खाद्य पदार्थ कौन सी होते हैं आपके, जो एक दो दिन में ख़राब हो जाते हैं, जैसे कि आपका दूध हो गया, दही हो गई, मांस हो गया, ठीक है, इस तरीके से। अर्धविकार्य यानी कि जो थोड़े समय तक चलते हैं और फिर ख़राब हो जाते हैं, जैसे कि आपकी एक दो सप्ताह तक चलते हैं और सही हालत रहती है इनकी एक दो सप्ताह तक, और फिर धीरे धीरे क्या होते हैं, ख़राब हो जाते हैं। जैसे कि आपके फल और सब्जियां हम फ्रीज़ में रखते हैं, रेफ्रिजरेटर में, तो क्या होता है आपके एक हफ्ते तक चल जाएगा, लेकिन उसके बाद कभी ना कभी तो ख़राब होगा। ऐसे ही आलू प्याज जो है आपके दो तीन हफ्ते चल जाएंगे, ज़्यादा से ज़्यादा चार चल जाएंगे, लेकिन फिर वो ख़राब हो जाएंगे। ऐसे अविकार्य पदार्थ होते हैं जो कि आपके क्या होते हैं, जो एक वर्ष तक ख़राब नहीं होती, जैसे कि जो बहुत लंबे समय तक चलते हैं, जिनकी शेल्फ लाइफ जो है वो बहुत ज़्यादा टाइम की होती है, जैसे आपका जितने भी अनाज हैं, गेहूं, चावल, बाजरा, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है, आपकी दालें हो गई और तिलहन हो गया, छोले, राजमा, ये सारी जो चीज़ें हैं ये क्या है, काफ़ी लंबे समय तक जो है चलती हैं। तो आज के लिए तो बस इतना ही, I think आपको समझ में आ गया होगा। इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो हम क्या करेंगे, वो हम पार्ट नंबर टू में अपना पढ़ लेंगे। तो ये आपका पार्ट नंबर वन था, पार्ट नंबर टू आने वाला है, उसका वेट कीजिए थोड़ा सा। तब तक के लिए वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें, एंड अगर आप न्यू हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, साइड में जो बेल आइकन है उसे कर दे प्रेस, जिससे कि न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके पास टाइम टू टाइम आती रहे। एंड आपको बता दूं कि हमारे चैनल पर क्लास ट्वेल्थ के लिए political science, economics, Hindi, English, physical education, home science और आपका history, ये सभी चीज़ें जो हैं हिंदी मीडियम में प्रोवाइड हैं। तो देरी किस बात की है, फटाफट से जाके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करो, वहाँ पे आपको Telegram group की लिंक दी हुई होगी, उसे जाके ज्वाइन करो। बाय the way हमारे Telegram group का नाम है Yoneek Classes और हमारे इंस्टाग्राम आईडी का नाम भी Yoneek Classes है, तो अगर आप वहाँ पे हमें फॉलो करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। मिलेंगे इसके पार्ट नंबर टू में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.